14 जून्थ इसले 24 गंटा में हलका से मुध्धम बारिश लगभग साभी जागा में हुड़या हुआ है Heavy to very heavy rainfall भी एक तो जागा में हुआ है अस्तरंगा पूरी के डिस्टिक्स में हाइस rainfall मिला 170.0 mm काकोतपूर में 129.0 mm रेभी पूरी डिस्टिक्स में है काटक का नियाली में 95.0 mm मलकानगिरी का मथिली में 88.0 mm काटक डिस्टिक्स का तीगीर्या में 82.0 mm लांतापूर्थ कोरापूर्थ डिस्टिक्स का 77.4 mm कंकादाहाथ इंकनान डिस्टिक्स में 72.2 mm जास्षे गुदा डिस्टिक्स का कोलाविरा में 66.4 mm इस अब हेवी रेंपल इसले चप्डिश कंटर में था और साउथ ओस मॉंशन भी एक्टिव था कालका हमारा जो लोग प्रोशर एरिया नर्थ ओस्ट वेया बेंगल एट्वानी मुरिशा गंगाटी को इस बेंगल का पास था अभी लैंड एरिया में चला गिया है इसमें एक्षेज रेंफॉल हुआ है उरिशा में नैंटी 5.1 mm हुआ है इस समय तक शहाविक होता है 7.8 mm तो 34% एक्षेज है और डिस्टिक्ट वास जो है 11 डिस्टिक्स में लाज ऍटिक्स में में 60% और मोर रेंफॉल हुआ है 5 districts में excess means more than 21% ज्यादा rainfall हुआ है और शहाविक बाशाविक का असपास बाकी districts में था अभी अगला 5 दिन के लिए ये forecast रहेगा इसमें next 24 hours में हलका से मुद्धाम बारिश इंट्री रुषा का मुस्तनफता प्रेसेस में होने का चांसेस है कोस्ताल रुषा में many pluses में हने का चांसेस है Heavy to very heavy rainfall एक तो जाएगा में मिल्ली इंट्री रुषा का अच्चनि कोस्तो रुषा का एक तो डिस्टिक्स में हो सकता है मिल्ली नौर्थ इंटिरियर का शौंदरगार, शौंबलपूर, देवगार, क्योंजर और और भी डिस्टिक्स ऐसा वरागार, जर्शिकुदा, शौनपूर, बोध, ओंगुल, कलाहंडी, खंदमाल, कुरापूर, मलकनगिर, हिनकेनल, कोटक, जगत्षिंपूर, बुडी, इशाब डिस्टिक्स में एक्टो जागा में हेवी रेंफल हो सकता है। 24 आओर्स का बाद कल 15th को भी मेनी प्लेसेस में नौर्थ इंटिरियर का डिस्टिक्स में बारिश रहेगा, मेनी बाकी डिस्टिक्स में मेनी प्लेसेस में हलका से मुद्धाम बारिश रहेगा। शुन्दरगार, जास्रिगुदा, शंबलपूर, बारगार, बुलांगीर, शुनपूर, उंगुल, देवगार, इसाबिस्टिस का अंदर में एक्टो जागा में हेवी रेंपल हो सकता है। शुन्दरगार, जास्रिगुदा, देवगार, क्योंजर, शंबल में एक्टो जागा में हेवी रेंपल हो सकता है। शुमूत्र जाने अगली वना किया है, नेक्स्ट फॉर्ट्याइट आउर्स तक, क्योंकि लोग प्रेशर एरिया है और स्टीफ प्रेशर गडियन्ट भी है, इसका बादन से स्क्वाली वेदर और तेज हावा, मेंस फॉर्टी टू फिप्टी गास्टिंग टू सिक्स्टी हमारा बे अब बेंगल एरिया में, नेली सेंट्रल बे अब बेंगल, अट्रेनिंग नर्थ बे अब बेंगल और आफ फॉरिशा कोस्ट में रहेगा, तो फॉर्टी वेन को अगला फट्की एटावर्स तब शुमूत्र रे जाने के लिए बना किया है, वोबनेशर सिटी में जेनरेली क्लावडी स्काई रहेगा, एक दो स्पेल सालका से मतम बारिश होने का चांसिस है, मैक्सिमान टेम्परेचर अभी मस्ट अब दा प्लेसेस में कम रहेगा, क्योंकि क्लावडीनेस रहेगा, ओके